हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। तो आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ, छोटी बड़ी जितनी भी बास्केट आपके घर में है सबको आप अलग अलग तरीके से रीयूज कर सकते हैं और इन त्यौहार आप अपने घर को, किचन को व्यवस्थित कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है भी त्यौहार लगे हुए हैं और ज़ोर शोर से सभी के घरों में सजावट चल रही है, किचन में और घर में आप अपनी चीज़ों को व्यवस्थित कर रहे हैं। तो इन बास्केट के द्वारा हम अपने घर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो भी अलग अलग तरीक़ों से। बहुत ही अच्छी सी वीडियो है फ्रेंड, बने रहिएगा। सबसे पहले टॉपिक होने वाला है हमारा, देखिए इस बास्केट को मैं यूज कैसे करने जा रही हूँ। यूज करने के तो बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन मैं अपना तरीका शेयर कर रही हूँ। मैं इसमें क्या रखूँगी, मैं रखने जा रही हूँ इसमें अपने कान के इयररिंग। देखिए फ्रेंड, हम औरतों के पास इतने सारे इयररिंग होते हैं कि हम उन्हें व्यवस्थित नहीं कर पाते हैं। ख़रीदने को तो ख़रीद लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन पता तब चलता है जब हम इन्हें व्यवस्थित नहीं कर पाते हैं और हमें टेंशन रहती है। और जब हमें ज़रूरत रहती है पहनने की तो हम इस तरीके से खोजते रहते हैं कि कौन सा टॉप्स कहाँ पे मतलब मिलेगा। इसी में हमारा काफ़ी सारा समय वेस्ट हो जाता है। तो क्यों ना हम इन्हें पहले ही व्यवस्थित कर लें, कुछ ऐसा बना लें कि ये हमेशा के लिए ऑर्गेनाइज हो जाएं। तो कुछ इयररिंग मैंने इसमें निकाल लिए हैं ताकि मैं आपको आइडिया शेयर कर सकूं। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसमें अपने टॉप्स लगाएंगे और अंदर की तरफ से इसमें लॉक लगाते जाएंगे, तो जिससे ये होगा इसमें सेट हो जाएगा, ये खुलकर भी गिरेगा नहीं। तो जब आपको पहनने हो तो इसमें से निकाल कर पहन लीजिए और जब निकाल कर रखने हो तो फिर इसी तरीके से इसमें निकाल कर रख लीजिए। है ना बेस्ट आइडिया फ्रेंड। किसने सोचा था कि मतलब इन टोकरी का यूज हम अपने इयररिंग को ऑर्गेनाइज करने में भी कर सकते हैं। तो करने को फ्रेंड बहुत कुछ किया जा सकता है, बस ज़रूरत होती है हमें अपने थोड़ा सा दिमाग लगाने की। अगर हम दिमाग लगा लें तो अपने घर को और अपनी लाइफ को हमेशा के लिए सेट कर सकते हैं, व्यवस्थित कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड, मैं इसमें इयररिंग लगाने जा रही हूँ। आपके पास जितने भी इयररिंग है एक ही बास्केट के अंदर काफ़ी सारे आ जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, मैं आपको आइडिया शेयर कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप अपने उलझे हुए कामों को सुलझा सकते हैं और बहुत अच्छे से इन्हें रीयूज कर सकते हैं प्लास्टिक की बास्केट को। तो ये लीजिए फ्रेंड, ये हमारा इयररिंग स्टैंड बनके तैयार हो गया है। अगर आपको इसे कहीं पर टांगना है तो इसमें क्या कीजिए, आप यहाँ पर एक डोरी बांध लीजिए और इसे कहीं दीवार पर भी टांग सकती हैं, या फिर आपको कहीं जैसे भी रखना इस तरीके से भी रखेंगे, वैसे भी नीचे तब भी ये रखा रहेगा, देखने में सुंदर लगेगा। तो इस तरीके से आप इसे अपने ड्रेसिंग टेबल पर रख सकती हैं या फिर किसी वॉल पर भी इसे टांग सकती हैं। चलिए फ्रेंड, एक और आइडिया देख लेते हैं, इसे कैसे रीयूज करना है वो भी आपको मैं बता रही हूँ। तो देखिए ये आइडिया मैं शेयर कर रही हूँ आपको, ये बनाना कैसे है। तो छोटी बास्केट मैंने उठाई हुई है और दो हैंगर मैंने लिए हैं। तो देखिए आपको यहाँ पर बड़ी बास्केट लेनी होगी थोड़ी सी हैंगर के नाप की। तो मैं ये आइडिया शेयर कर देती हूँ। इस तरीके से हम इसमें हैंगर सेट कर लेंगे, दोनों तरफ से बांध देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा हमारा ऑर्गेनाइजर बन जाएगा। ये लीजिए फ्रेंड, मैंने बड़ी बास्केट में पहले से बांध के रख लिया है ताकि मैं आपको अच्छे से दिखा पाऊँ, समझा पाऊँ। इस तरीके से हमें हैंगर इसमें सेट कर लेने हैं। और ये ऑर्गेनाइजर तो इतना बढ़िया है फ्रेंड, इसे आप मल्टीपर्पज़ तरीके से यूज कर पाएंगे। तो बिछा लीजिए आप इसमें कोई भी कपड़ा नीचे, या आपके पास कोई पॉलीथीन बैग है तो वो डाल दीजिए। अब इसमें ऑर्गेनाइज कर लीजिए अपने वो सारे कपड़े जो आप व्यवस्थित नहीं कर पा रही हैं सही से, चाहे पर्दे हों, साड़ियाँ हों, टॉवल हों या कुछ भी कपड़े हों। तो कपड़े भी आप इसमें स्टोर कर सकते हैं, या फिर अभी बहुत सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज करने के लिए घरों में रखे रहते हैं वो व्यवस्थित कर सकते हैं। और देखिए अगर आप इसे बाहर खुले में रखेंगे तो एक दुपट्टे से ढक दीजिए। अगर गोदरेज में आपको टांगना है तो ये देखिए इस तरीके से आप गोदरेज में भी इसे टांग सकती हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं ये वाला आइडिया। तो इसमें हमें मतलब कि एक डिवाइडर बना लेना है, दो पार्ट्स हमें इसके कर लेने हैं। अब इसे यूज कैसे करना है, मैं कैसे कर रही हूँ, मैं अपना आइडिया शेयर कर रही हूँ, आप कैसे करेंगे वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं वेट करूँगी। तो एक तरफ आप अपने हैंकी रख लीजिए और एक तरफ इसमें आप अपने सॉक्स रख लीजिए, यानी कि वो सारी चीज़ें, वो सारे कपड़े आप इसमें स्टोर कर सकते हैं जो बड़े कपड़ों के साथ गुम हो जाते हैं और समय पर मिलते नहीं हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड, आप इसमें छोटे मोटे कपड़े भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और देखिए फ्रेंड इसे कैसे मैं यूज करूँगी वो भी आप देख लीजिए। तो बहुत ही खास सा यूज है फ्रेंड इसका भी। इसमें यूज करूँगी मैं अपने बिंदी के पत्ते। हाँ फ्रेंड, अब ये बिंदी के पत्ते इस तरीके से भर के रखे रहते हैं जिससे इनकी पन्नी उखड़ जाती है, यानी कि बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं हमारी बिंदियाँ। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा सेट करके रखेंगे ना तो ये व्यवस्थित भी रहेंगे और देखने में भी कुछ यूनिक लगेंगी। आशा करती हूँ ये वाला आइडिया भी आपको पसंद आया होगा। तो इस तरीके से आप बिंदियों में भी इसे यूज कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड देखते हैं एक और आइडिया। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक झाड़ू की सीख ली है, आपके पास कोई स्टिक है बढ़िया सी सुंदर सी तो वो ले सकते हैं, मेरे पास थी जैसी मैंने वैसी ले ली है। अब देखिए फ्रेंड इसमें ऑर्गेनाइज करने जा रही हूँ मैं अपने बैंगल्स। हाँ फ्रेंड, ये भी ऑर्गेनाइज करने बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि ये इधर उधर रखे रहते हैं जिससे ये ख़राब हो जाते हैं और टूटते बहुत जल्दी से हैं, या इनके नग वगैरह ख़राब हो जाते हैं। तो आप इस तरीके से चूड़ी स्टैंड की तरह भी इसे यूज कर सकते हैं। आप एक लेयर इसमें अभी ऊपर की तरफ और लगा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं एक और बढ़िया सा आइडिया। तो यहाँ पर हम बनाएंगे इसे बहुत ही एक प्यारा सा ऑर्गेनाइजर जिसे आप मल्टीपर्पज़ तरीके से अपने घर किचन में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ली है ऊन। मैं ऊन से बांध रही हूँ इसे क्योंकि ऊन मजबूत बहुत होती है, आप इसमें खूब सारा वजन फिर टांग पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ये एक डोरी बांध बांधने के लिए काट ली है फ्रेंड। देखिए इसमें मैं बांधूंगी और इसे हम बांधना कैसे है वो भी आप देख लीजिए। देखिए इसे आप ना चारों साइड में बांधिएगा, दो साइड में आप बांधेंगे तो हो सके बैलेंस ना बन पाए इसका, तो इसीलिए मैं इसे चारों साइड में इस डोरी को बांध देती हूँ। देखिए प्लास्टिक की डोरी हो सकती है आपकी या फिर इस तरीके से ऊन भी हो सकती है। तो इस तरीके से बैलेंस के साथ हमें ये इसमें बांध लेनी है। तो इसे यूज आप कितने तरीक़ों से कर पाएंगे वो आप सोच लीजिए फ्रेंड। त्यौहार आ रहे हैं, त्योहारों में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें ऑर्गेनाइज करके रखनी पड़ती हैं। तो इसमें पहले मैं लगा लेती हूँ एक ये हुक। तो ये मैंने बनाया हुआ है कुंधा एक तार से, तो आप इस तरीके से बना लीजिएगा। चूड़ी से भी आप इसे बना सकते हैं, जो मेटल की चूड़ी होती है पुरानी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, इसे आप कहीं पर भी टांग दीजिए। जैसे कि अभी मिठाई विठाई बहुत आने वाली है त्यौहार में, तो मिठाई वगैरह भी इसमें रख के आप छोड़ सकते हैं। या फिर देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मसाले के पैकेट वगैरह होते हैं किचन में जो इधर उधर फैले रहते हैं, तो वो रख सकते हैं। या फिर छोटे मोटे जो बर्तन होते हैं तो आप वो रख सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ी सी बड़ी बास्केट लेनी होगी ताकि आप इसमें और भी ज़्यादा बर्तन ऑर्गेनाइज कर पाएँ, यानी कि धोने के बाद इसे रख पाएँ। एक तरीके से और यूज कर पाएंगे फ्रेंड इसे कैसे। देखिए हमारे पास इस तरीके से छोटे मोटे कपड़े ऐसे होते हैं जो मिलते नहीं है समय पर, तो वो आप इसमें भर दीजिए, इसी तरीके से भर दीजिए और इसे अपने कहीं भी अलमारी में, गोदरेज में टांग दीजिए, आपको इजीली मिल भी जाएंगे। आपको पता रहेगा हमने वहाँ पे कपड़े टांगे थे। फिर मिलूंगी एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए राम राम जी।